अदर को टो सबस्तित कि उबाद करने है अगर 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 आपने पास यहां पर अब अपन जानते हैं कि मौड के अंदर को अगर मैं डिफाइन करूं इसकी वालू x होती है 4x greater than 0 और इसकी वालू हो जाते हैं अपने बस minus x 4x less than 0 यहाँ पर इसके लिए डेपनेशन होता है जब कॉस x क्या होगा यहाँ पर जब positive होगा तो यह क्या होगा plus sign होगा यह as it is क्या जाएगा modulus open हो जाएगा और अगर यह negative होगा तो यह क्या होगा minus sign के साथ open होगा अब अगर पन देगे तो मैं first quadrant के बात करो x की वालूगर में first quadrant में लूँ ठीक है x less than let's say मैं बोलता हूँ equals to pi by 2 but greater than 0 और greater than equals to 0 ठीक है x की वालूगर में x 0 से greater और pi by 2 से less लूँ ठीक तो इस case में क्या होता है cause x क्या होता है positive ठीक है इस case में क्या होता है cause x होता है positive तो cause x अगर positive होगा तो mod sign जो होगा positive sign के साथ open होगा तो यह जगा cause x और गर मैं x की value greater than pi by 2 मतलब second quadrant अपन assume कर रहे है और less than equals to pi यह क्या गया second quadrant आ गया second quadrant में cause क्या होता है negative होता है अगर second quadrant में cause negative होगा यहाँ पी यह minus sign के साथ open होगा क्योंकि अपन जानते हैं कि modulus के अंदर के quantity अगर positive होई तो वो plus sign के साथ open होता है और अगर वो negative होई तो पीछे minus sign के साथ open होता है यहाँ भी open होजगा आपने पास minus of cos x ठीक है यह open होजगा minus of cos x यह तो अपने function f x को अपने डिफाइन कर लिए अपने को क्या निकालना था average x की value अगर मैं यहाँ से average x की value देखो अब 6 x क्या जागे यहाँ पे यहाँ देखा cos x का difference क्या आता अपने पास cos x का difference का difference हो जाता अपने पास minus of sin x ठीक है minus of sin x और x के लिए intervals क्या है less than equals to pi by 2 और greater than equals to 0 और यहाँ से करके पन देखो तो यहाँ पे भी open cos x का differential क्या लिखेंगे minus sin x को सक का definition minus sin x यहाँ पर minus यहांपे minus है तो यह क्या जागा plus का plus का क्या जाग जहाँ पर sin x, क्यों कि minus minus क्या होगा plus और x के लिए अगर मैं यहाँपे intervals देखू, तो x क्या जागा यह यह जागा pi by 2 is less than x is less than equals to pi अब इन्होंने किस की वैलु पूछी है अगर मैं देखू तो इन्होंने बुला कि f dash of pi by 4 और f dash of 3 pi by 4 अगर मैं f dash of pi by 4 देखू तो pi by 4 किस interval में होता है इस में कौन सा function f dash x का define होगा यहां पर यहां पर मैंनस of sin pi by 4 क्योंकि अगर मैं देखू तो x pi by 4 जोगा वह इस interval में बिलोंग करेगा 0 से pi by 2 में यहां पर यहां पर यहां पर pi by 2 से pi के interval में होगा pi by 2 से pi के interval है second quadrant का angle है यहां पर क्या है difference अपना plus में sin x plus में यहां पर जगा sin of 3 pi by 4 और sin 3 pi by 4 क्या होता है sin second quadrant में क्या होता है positive यहां पर जगा positive 1 by root 2 यह यहां पर इसकी value हो जाएगी simply अपन इसको different quadrant के according break करके modulus को define करें और भी उसका differentiation निकालके अपन इसका value find out कर सकते हैं ठीक है यह अपना answer हो जाएगा जाएगा